हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ऑनलाइन स्टडी में। दोस्तों आज हम रेलवे का science का क्वेश्चन लाए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों अगर आप science पढ़ते हैं तो इस क्वेश्चनों का जवाब आप लोग इस कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों सेशन को स्टार्ट करते हैं। और रेलवे के लिए जी ये जो है खास महत्वपूर्ण है और bihar ssc के लिए भी, जिसमें कि science का जिस जिस भी एग्जाम में पूछा जाता है ये पोर्शन जो है आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित होगा। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों सेशन को स्टार्ट करते हैं। सबसे जो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जो है एक एसआई इकाई नहीं है? इन निम्नलिखित में कौन जो है एक एसआई इकाई नहीं है? तो दोस्तों आपका जो ओम होता है ये प्रतिरोध की एसआई इकाई मात्रक है। प्रतिरोध का जो एसआई इकाई होता है वो ओम होता है, और जबकि बल का क्या होता है, न्यूटन होता है, और विद्युत धारा का एम्पियर होता है। तो कैलोरी जो है ये दोस्तों आपके एसआई इकाई यानी कि एसआई मात्रक जो है कैलोरी जो है आपका ऑप्शन डी नंबर, ये आपका कैलोरी नहीं है। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों RRB ग्रुप डी पाँच बारह दो हज़ार अठारह में जो है पूछा गया। जितना भी दोस्तों हम इस सेशन में लाए हैं वो क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में जो है पूछा गया है। तो दोस्तों अगर सेशन आपको हेल्पफुल लगे तो सेशन को शेयर जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में जो है निम्नलिखित ग्राफ जो है क्या प्रदर्शित करता है? आपका जो आपके सामने जो है ग्राफ है ये क्या प्रदर्शित करता है? तो ये ग्राफ जो है एक समान और वेग बटे समय, तो वेग बटे समय क्या होता है? वेग बटे समय जो है ये दोस्तों क्या होता है, त्वरण, यानी कि वेग में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं, त्वरण। यही दोस्तों अगर यहाँ पे विस्थापन रहता, यहाँ पे अगर विस्थापन रहता तो ये आपका जो है वेग को दर्शाता है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे क्या क्या है, वेग है और समय है, तो ये दोस्तों एक समान त्वरण को दर्शाएगा। क्या किसको दर्शाएगा? निम्नलिखित ग्राफ जो है ये एक समान त्वरण को दर्शाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, जी ग्रेविटी की जो यूनिट होती है वो क्या होती है? तो दोस्तों आपको इसका समीकरण मालूम, आपको पता होगा कि जी बराबर जो होता है वो जी, जैसे कि जी समानुपाती जी समानुपाती एम वन एम टू बटे आर स्क्वायर होता है। जी समानुपाती M one into M two बटे आर स्क्वायर, सॉरी दोस्तों जी नहीं, एफ बराबर जो होता है वो होता है M one M two F one M two बटे आर स्क्वायर, और यहाँ पे समानुपाती का चिन्ह होता है। और अगर कांस्टेंट हटाते हैं तो यहाँ पे आप जो है नियतांक लाते हैं जो कि आपका जी होता है। तो G M one G M one M two बटे आर स्क्वायर. अब जी का यहाँ पे मात्रक निकालने बोल रहा है, तो दोस्तों आपका जो जी बराबर हो जाएगा F R square, F R square, उसके बाद एम वन और एम टू जो है वो नीचे हो जाएगा। तो ये जो एफ है ये आपका किसका, ये किसका मात्रक है? तो ये दोस्तों फोर्स है। तो फोर्स का मात्रक क्या होता है?
न्यूटन होता है और आर पर एक प्रकार का दूरी है तो newton metre square, newton metre square, उसके बाद पर केजी यानी कि मीटर आपका मास है तो मास का केजी यानी कि आपका जो हो जाएगा केजी का स्क्वायर। तो आपका ऑप्शन आप लोग देखिएगा न्यूटन, न्यूटन मीटर स्क्वायर और पर जो है केजी स्क्वायर कौन सा ऑप्शन में, तो आपका ऑप्शन, आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही है। एक बार फिर से रिपीट करते हैं दोस्तों, आपका जो है फोर्स समानुपाती जो होता है M one M two, force जो है द्रव्यमान के, द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती और उनके दूरी के वर्ग के क्या होते हैं, व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। अब इसको जो समानुपाती का चिन्ह हटाने के लिए एक कौन एक नियतांक लाते हैं जिसे कि ग्रेविटी यानी कि गुरुत्वाकर्षण नियतांक कहते हैं, वो दोस्तों G M one M two अब बटे आर का स्क्वायर, तो बराबर में एफ आर स्क्वायर ऊपर जाएगा, एफ आर स्क्वायर अब बटे M one into M two, M one into M two बराबर इधर एफ क्या बचेगा, जी बचेगा। तो एफ जो है ये आपका बल है, आर एक प्रकार का दूरी है और ये आपका मास है, तो इसका जो यूनिट हो जाएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर, जो कि आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल करेक्ट है। ये भी क्वेश्चन दोस्तों आरआरबी जेई में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चंद्रमा की सतह पर एक लड़के का भार जो है 300 न्यूटन है, पृथ्वी की सतह पर लड़के का भार क्या होगा? तो चंद्रमा की सतह पर अगर लड़के का भार 300 न्यूटन है तो पृथ्वी की सतह पर जो है उस लड़के का भार जो है, बहुत से लड़के क्या करते हैं 50 न्यूटन मार देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। जैसे कि चंद्रमा की सतह पर लड़के का भार अगर 300 न्यूटन है तो चंद्रमा पर जितना भाग होगा पृथ्वी पर वो एक बटे छठा भाग होगा। दोस्तों अगर चंद्रमा की सतह पर 300 है तो पृथ्वी पर एक बटे छठा भाग होगा, तो 300 गुना छः यानी कि पृथ्वी की सतह पर जो लड़के का भार हो जाएगा 1800 न्यूटन होगा। कितना न्यूटन होगा? 1800। आपका ऑप्शन ए ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट है। आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा कि 50 न्यूटन 6 गुना होता है, तो यहाँ पे आपको देखना है कि चंद्रमा की सतह पर लड़के का भार 300 न्यूटन है और पृथ्वी पर चंद्रमा का एक बटे छठा भाग होता है पृथ्वी पर, तो 6 ऊपर जाएगा तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 1800 न्यूटन हो जाएगा। आपका ऑप्शन ए ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर है। यांत्रिक ऊर्जा जो है किसके बराबर होता है? तो यांत्रिक ऊर्जा जो है आपका गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा जैसे कि half M V square, half M V square plus स्थितिज ऊर्जा जो है ये एम जी एच, यानी कि स्थिति के कारण, स्थिति के कारण ऊर्जा को स्थितिज ऊर्जा कहते हैं और गति के कारण ऊर्जा को क्या कहते हैं, गतिज ऊर्जा। और इन दोनों को जब आपस में, आपस में इसको जब मिलाते हैं तो ये यांत्रिक ऊर्जा इसके बराबर होता है। गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा जो है यांत्रिक ऊर्जा के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, कार्य करने की दर क्या कहलाती है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन को भी आपको समझ के इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। कार्य करने की दर जो है वो शक्ति कहलाती है। कार्य करने की दर क्या कहलाती है? शक्ति। यही दोस्तों अगर दर हटा के यहाँ पे आपको क्षमता दे दे, कार्य करने की क्षमता जो है वो आपका तब ऊर्जा हो जाएगी। कार्य करने की क्षमता क्या हो जाएगी? ऊर्जा हो जाएगा। और जबकि कार्य करने की दर पूछे तो कार्य तो कार्य करने की दर जो है वो क्या कहलाएगी? शक्ति कहलाएगी। तो आपका ऑप्शन सी ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, किस कोशिकांग को जो है कोशिका का मास्टर कहा जाता है? तो दोस्तों कोशिकांग जो कोशिका का मास्टर है वो आपका माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया को जो है माइटोकॉन्ड्रिया को माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का मास्टर भी कहा जा, कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, फूल के हिस्से फूल के हिस्से जिन आधार पर उपस्थित होते हैं उसे जो है क्या कहते हैं? फूल के हिस्से जिस आधार पर उपस्थित होते हैं, फूल के जो हिस्से होते हैं जिस आधार पर उपस्थित होते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे दोस्तों पुष्पासन कहते हैं। फूल के हिस्से जो है जिस आधार पर उपस्थित होते हैं उसे जो है क्या कहते हैं? पुष्पासन कहते हैं। आपका ऑप्शन आपका ऑप्शन बी ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, एक तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है दो आठ दो है तो सबको जोड़ देना है, दो आठ दस दस दो बारह, तो बारह तत्व बारह जो है बारह इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वाला जो है वो आपका क्या है? मैग्नीशियम। मैग्नीशियम की जो परमाणु संख्या होता है क्या होता है? बारह, जिसका कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है? दो आठ दो है। तो आपका ऑप्शन सी जो है कि दो आठ दो आठ दो वाला जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तत्व का नाम क्या होगा? तो दोस्तों आपका जो मैग्नीशियम है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, परमाणु के भीतर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन पर जो बल आरोपित करता है वो क्यों कौन सा बल कहलाता है? परमाणु के भीतर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन पर जो आरोपित बल होता है वो कौन सा बल कहलाता है? आप लोग कमेंट में भी आंसर आप लोग अगर आप लोग को आता है तो आप लोग कमेंट में आंसर जरूर बताइएगा कि कितना में से कितना आप लोग सही कर रहे हैं। कि परमाणु के भीतर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन पर जो आरोपित बल होता है उसे दोस्तों कौन सा बल कहते हैं? आप लोग आंसर बताइए कि परमाणु के भीतर जो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन पर आरोपित बल होता है वो दोस्तों आपका कौन सा बल कहलाता है? नाभिकीय बल कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों कि उत्तोलक जो होता है उत्तोलक किस सिद्धांत पर कार्य करता है? उत्तोलक जो है आपका जो है किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो उत्तोलक जो है वो दोस्तों आर्किमिडीज के सिद्धांत पर कार्य करता है। उत्तोलक जो है आर्किमिडीज के सिद्धांत पर जो है कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बल जो है सॉरी दोस्तों प्रकृति में अकेले को, कौन नहीं होता? प्रकृति में अकेले जो है कभी कौन नहीं होता है? तो आपका फोर्स जो है बल जो है प्रकृति में ये कभी अकेले नहीं होता। बल जो है प्रकृति में कभी अकेले नहीं होता। आपका ऑप्शन ए ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा जो है स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? इनमें से कौन सा जो है स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? तो स्थितिज ऊर्जा जिसमें कि ऊंचाई हो, तो दोस्तों आपका जो बहता हुआ जल है इसमें तो आपका वेग होगा, तो ये दोस्तों आपका किसका उदाहरण है? तो ये दोस्तों आपका गतिज ऊर्जा का उदाहरण है।
तो आपका ऑप्शन नंबर फोर कि बहता हुआ जल, तो इसमें वेग होता है, तो ये दोस्तों आपका स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। 50 किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु 6 मीटर पर सेकेंड के नियत वेग से गतिमान है, वस्तु के संवेग संवेग की गणना ज्ञात करिए। तो दोस्तों संवेग बराबर द्रव्यमान गुना वेग होता है, तो द्रव्यमान आपका 50 केजी है, कितना है, 50 केजी है। और दोस्तों ये जो है 6 मीटर पर सेकेंड से जो है वेग से जो है गतिमान है, तो आपका जो है 300 केजी, 300 केजी मीटर पर सेकेंड, जो कि आपका ऑप्शन नंबर 300 केजी, 300 केजी मीटर पर सेकेंड जो है 50 गुना 6 करेंगे तो 300। यहाँ पे आपको मात्रक भी देखना है, केजी है और वेग का मीटर पर सेकेंड है, तो आपका ऑप्शन सेकेंड नंबर कि 50 किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु अगर 6 मीटर पर सेकेंड के नियत से वेग से गतिमान है तो संवेग बराबर जो होता है द्रव्यमान गुना वेग, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि चंद्रमा पर आवाज जो है क्यों नहीं सुनी जा सकती है। चंद्रमा पर आवाज जो है क्यों नहीं सुनी जाती है? क्योंकि चंद्रमा पर कोई वायुमंडल नहीं है और ध्वनि जो है बिना माध्यम के जो है यात्रा नहीं कर सकते हैं, इसीलिए चंद्रमा पर आवाज जो है नहीं सुनी जा सकती है। तो आपका ऑप्शन सी ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जब एक पिंड को जब एक पिंड को किसी तल में पूरी तरह से या आंशिक रूप से डुबोया जाता है तब उस पर जो है ऊर्ध्वा ऊर्ध्वा ऊर्ध्वाधर दिशा में एक बल प्रयुक्त होता है जो उस पिंड द्वारा विस्थापित किए गए तरल के भार के बराबर होता है। तो यह किस नियम द्वारा जो है स्पष्ट होता है? तो यह नियम जो है आपका आर्किमिडीज का सिद्धांत है। आपका ऑप्शन आर्किमिडीज का सिद्धांत है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लगभग जो है किस तापमान पर, लगभग किस टेम्परेचर पर जो है पानी का घनत्व अधिकतम होता है? तो किस तापमान पर पानी का घनत्व जो है वो अधिकतम होता है? तो 4 डिग्री सेल्सियस पर, 4 डिग्री सेल्सियस पर पानी का जो घनत्व होता है वो सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन जो है ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक है? निम्नलिखित में कौन जो है ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक जो है वो दोस्तों आपका समुद्र का पानी, क्योंकि इसमें क्या हो जाता है, नमक रहता है। तो दोस्तों आपका ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक कौन हो गया? समुद्र का पानी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, सेल्सियस एवं फ़ारेनहाइट स्केलों पर किस तापमान पर एक समान पठन प्रदर्शित करेगा? यानी कि सेल्सियस और सेल्सियस और आपका जो फ़ारेनहाइट वो बराबर किस, यानी कि किस डिग्री सेल्सियस पर समान करेगा? तो आपको इसमें रिलेशन याद रखना होगा।
एफ माइनस बत्तीस बाई नाइन, एफ माइनस बत्तीस बाई नाइन बराबर सी बाय पाँच होता है। तो आपको बराबर में जो है आपको गुना करना होगा, जैसे कि फाइव एफ बराबर फाइव एफ माइनस उनचालीस पंचे तो नौ पचे पैंतालीस, नौ पचे पैंतालीस, जैसे कि सॉरी दोस्तों यहाँ पे बत्तीस होता है, एफ माइनस बत्तीस तो पाँच दो ना दस और पाँच तिया पंद्रह एक सोलह, तो एफ फाइव एफ माइनस एक सौ साठ बराबर नौ सी। और जबकि कह रहा है कि एफ बराबर सी होना चाहिए, एफ बराबर क्या होना चाहिए, सी। तो दोस्तों अगर यहाँ पे माइनस एक सौ साठ है, माइनस एक सौ साठ रहने देते हैं और नाइन सी में से अगर एफ बराबर सी कह रहा है तो माइनस इधर पाँच लाएंगे तो पाँच सी हो जाएगा, तो माइनस एक सौ साठ बराबर माइनस एक सौ साठ बराबर चार सी, तो चार से कटाएंगे तो माइनस चालीस। तो आपका ऑप्शन कि सेल्सियस एवं फ़ारेनहाइट स्केलों पर जो है माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस पर जो है तापमान जो है समान पठन दर्शाएगा। तो आपका ऑप्शन सी ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का जो है लास्ट क्वेश्चन है इस सेशन का, तो आप लोग कमेंट में आंसर जरूर बताइएगा कि सोनार का जो पूरा नाम है वो क्या है। ये RRB ALP टेक 2018 में पूछा गया और बिहार दरोजा bihar daroga 2020 में भी पूछा गया कि सोनार का पूरा नाम क्या है। तो सोनार का जो पूरा नाम है दोस्तों वो साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। तो आपका ऑप्शन, आपका ऑप्शन सी ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर है। दोस्तों अगर ये सेशन आपको हेल्पफुल लगे तो सेशन को आप लोग शेयर जरूर कीजिएगा। अगर चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों अगर इस तरह का सेशन आप लोग चाहते हैं तो कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय, जय हिंद।